भाद्रपद से ईश्वर के दो स्वरूपों का संबंध है, एक है गणपति गजानन से, भगवान गणेश से, और एक है भगवान कृष्ण से। अब ये जानते हैं कि भगवान कृष्ण की कृपा इस महीने में कैसे मिलेगी, उसका तरीका क्या होगा। इस महीने में देखिए दही का प्रयोग तो मना है, लेकिन अगर आप पूरे महीने भगवान कृष्ण को पंचामृत से स्नान कराएं और उसे प्रसाद रूप में ग्रहण करें तो आपकी तमाम मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। जिन लोगों को संतान सुख नहीं है, जिनको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, उन लोगों को इस महीने में या तो कृष्ण का जन्म कराना चाहिए या भगवान कृष्ण के जन्मोत्सव में शामिल होना चाहिए। अगर आप भाद्रपद के महीने में कृष्ण जन्माष्टमी के पर्व पर अपने घर में भगवान कृष्ण का जन्मोत्सव मनाते हैं, उनका जन्म करवाते हैं, या कहीं पर जन्माष्टमी मनाई जा रही है और आप जन्माष्टमी में शामिल होते हैं, तो उससे संतान की प्राप्ति आसान हो जाती है। ऐसा देखा गया है कि अगर आपके आत्मविश्वास में कमी हो तो आत्मविश्वास बढ़ाने के लिए इस महीने में श्रीमद् भगवत गीता का पाठ करना बेहद शुभ होता है, बेहद कल्याणकारी होता है। खासतौर से भगवत गीता का जो ग्यारहवां अध्याय है, अगर उसका पाठ भाद्रपद के महीने में किया जाए तो बहुत अच्छा रहेगा। आप चाहें तो इस महीने में अपने घर में लड्डू गोपाल की और सफेद रंग के शंख की स्थापना कर सकते हैं। अगर आप भाद्रपद में ऐसा करते हैं तो घर में धन और संपन्नता दोनों आती है। ये तो भगवान कृष्ण की कृपा पाने का तरीका हो गया। इस महीने का दूसरा संबंध भगवान गणेश से भी है। तो भगवान गणेश के आशीर्वाद के लिए इस महीने में क्या करेंगे? विद्या, बुद्धि और ज्ञान, इसके लिए इस महीने में भगवान गणेश की उपासना करें। पीले रंग के भगवान गणेश की स्थापना करें अपने घर में, उनके चित्र हो या उनकी मूर्ति हो। रोज सवेरे उनको दूर्वा यानी दूब घास चढ़ाएं और मोदक या लड्डू का भोग अगर उन्हें लगाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। पूरे महीने सात्विक बने रहें, यानी कोशिश करें कि भाद्रपद के महीने में भी प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा का प्रयोग ना किया जाए। और अगर सात्विक रह करके इस महीने में आप भगवान कृष्ण की या भगवान गणपति की पूजा करते हैं, भगवान गणेश की पूजा करते हैं, तो जीवन की बहुत सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी और हर तरह की बाधा का नाश होगा। तो जितना बुरा समझते हैं भाद्रपद के महीने को, उतना बुरा नहीं है। हालांकि ये बात जरूर है कि चातुर्मास होने की वजह से भाद्रपद में नए काम की शुरुआत आप नहीं कर सकते।
लेकिन भाद्रपद के महीने में भगवान कृष्ण की पूजा करके आप अपने पापों का प्रायश्चित कर सकते हैं, संतान की प्राप्ति कर सकते हैं। भगवान गणेश की पूजा करके जो आपके कार्यों में, जो आपके कामों में बाधा आ रही है, उस बाधा को दूर कर सकते हैं।